हेलो एवरीवन, आप सबका Cook With Kitchen में स्वागत है। कैसे हैं आप सब दोस्तों? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। तो चलते हैं, आज फिर आपके लिए मैं एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ। तो आज हम बनाएंगे मिनी मिर्च अचार। मिनी मिर्च अचार नाम मैंने इसलिए इसका रखा है क्योंकि हमने इसे छोटा-छोटा काट के बनाया है और इसको बनाना बहुत ही आसान है फ्रेंड, और ये खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ही लगता है। बस इसको आपको बनाने में ओनली आपको सात से आठ मिनट लगेंगे। बस सात से आठ मिनट में ये आपका मस अचार जो है कि बनकर तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने ये ढाई सौ ग्राम ली है मिर्च और इसको मैंने धोकर कपड़े से साफ़ कर लिया है और इसकी अब हम डंठल को अलग कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमने डंठल को अलग कर लिया है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। कटिंग आप किसी भी शेप में कर सकते हैं, चाहे तो आप इस एक मिर्च के दो टुकड़े कर सकते हैं, चाहे आप चाहे आप एक मिर्च के बीच में से कट कर सकते हैं, या आप इस तरीके से एक मिर्च के चार पांच टुकड़े कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक मिर्च के चार पांच ही टुकड़ों में इसको कट किया है। किसी को मैंने छोटा काटा है, किसी को मैंने बड़ा काटा है। तो यहाँ पे हमें इसके शेप में नहीं जाना है क्योंकि इससे हमारे अचार में कोई भी चेंजेस नहीं आने वाली है। तो पहले मैं इस मिर्च को काट लेती हूँ। ये देखिए।
तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए हमने अपनी सारी मिर्च को इस तरीके से काट लेना है। इसका लुक भी देखने में कितना अच्छा लगता है और अचार भी हमारा उतना ही टेस्टी लगेगा। तो अब हमने एक पैन ले लिया है नॉन स्टिक, इसमें हम डालेंगे दो छोटा चम्मच सौंफ, एक चम्मच मेथी दाना, एक चम्मच जीरा और दो चम्मच राई, जिसे हम सरसों भी बोलते हैं, काली वाली। तो इनको हमें डालकर ड्राई रोस्ट तक कर लेना है। इसको हमें ब्राउन नहीं करना है, नहीं तो हमारे अचार का जो कलर है वो अच्छा नहीं आएगा। हमें बस इसको थोड़ा सा रोस्ट कर लेना है और जब इसमें अच्छी सी खुशबू आने लगे तब हमें अपना गैस बंद कर देना है। ठंडा हो जाए तब हम इसे दरदरा पेस्ट बना लेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने इसका दरदरा पेस्ट पेस्ट बनाकर तैयार कर लिया है।
दरदरा।
तो अब हमारा अचार का मसाला रेडी है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप में। तो यहाँ पे उसी पैन में हमने डाल दिया है तेल गरम होने के लिए। यहाँ पे हमने एक कटोरी तेल लिया है और इसको हम गरम होने देते हैं। जब इसमें उबाल आना स्टार्ट हो जाए तब हम अपने गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। तो यहाँ पे देखिए बुलबुले आना स्टार्ट हो चुके हैं। अब हमारा तेल गरम होना स्टार्ट हो चुका है। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए अब हमारा तेल गरम हो चुका है और यहाँ पे हमें अपनी कटी हुई मिर्च एक बाउल में या आप किसी भी बर्तन में निकाल लीजिए। तो यहाँ पे मैंने ये लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे दो चुटकी के करीब हींग या एक चुटकी। तो यहाँ पे मैंने दो चुटकी के करीब हींग डाल दी है और अब इसी में हम डाल देंगे थोड़ी सी मंगरेला या जिसे हम कलौंजी भी बोलते हैं या हम इसको ब्लैक जीरा भी बोला जाता है, उसको डाल देते हैं। और यहाँ पे एक आधा चम्मच के करीब मैंने इसमें डाल दिया है देगी मिर्च या कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इससे इसके टेस्ट में कोई भी चेंजेस नहीं होगी क्योंकि मिर्च है तो बस हमें इसे कलर के लिए डाली है, ये तीखी बिल्कुल भी नहीं होती। और इसी के बाद हम इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर से जो अचार है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। और यहाँ पे हम इसमें डाल देते हैं नमक, क्योंकि नमक हमारे अचार को गलाने का काम करेगा।
तो अब हमें इसको डाल देना है एक चम्मच सिरका। अगर आपके पास सिरका ना हो तो आप इसमें नींबू डाल सकते हैं। और ये अचार सालों साल तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता, चाहे आप इसे दो साल तक चला सकते हैं, क्योंकि हमने इसमें सिरका डाला है और सिरका अचार को जल्दी ख़राब होने नहीं देता है। तो यहाँ पे देखिए, अब हम इसमें डाल देते हैं अपना पिसा हुआ दरदरा अचार का मसाला जो हमने तैयार किया था। और इसी के बाद ये देखिए तेल है जिसे हमें गरम किया था। ये तेल जब गरम हो चुका था तब हमें इसे ठंडा करके तब हमने इसमें ऐड किया है। और अब हम इसे कर लेते हैं मिक्स। ये देखिए, आप चाहे तो देगी मिर्च और भी डाल सकते हैं, पर मैंने यहाँ पे एक चम्मच से थोड़ा सा कम डाला है। तो यहाँ पे देखिए हमने इसको कर लिया है मिक्स। और ये देखिए देखने में कितना अच्छा लग रहा है। कुछ लोगों के मुंह में तो पानी ही आ गया होगा। अरे क्यों ना आए, ये अचार ही इतना टेस्टी है। तो यहाँ पे थोड़ा सा मुझे कम लग रहा था मसाला, तो मैंने यहाँ पे थोड़ी सी और हल्दी और आधा चम्मच और इसमें हमने मसाला ऐड कर दिया है। तो ये देखिए और भी दिखने में ये परफेक्ट लग रहा है। जब ये थोड़ा गलेगा तब आपका अचार देखना कितना और इसका लुक चेंजेस हो जाएगा। तो इसे आप धूप में रखें, चाहे आप बिना धूप में रखें, इसे कभी भी खा सकते हैं और ये बहुत ही अच्छा लगता है। तो हमारा अचार तो हो चुका है रेडी। अब हम चलते हैं इसको सर्व करने के प्रोसेस में। इसे आप किसी भी कांच जार में भरकर रख सकते हैं। अगर कांच जार का डब्बा नहीं है आपके पास तो आप इसे किसी भी डब्बे में रखकर और आप इसे पंद्रह से बीस दिन के तक आप फ्रिज में इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास कांच का जार पड़ा हुआ था छोटा सा, तो मैं इसी में इसको देखिए इस तरीके से मैं इसको फिल करके इसमें रख देती हूँ। ये देखिए, लग रहा है ना बिल्कुल मार्केट स्टाइल का। यही आप अगर मार्केट से लेने जाओगे तो आपको काफ़ी महँगा मिलेगा। और ये तो हमने अपने घर से अपने हाथों से कितने अच्छे तरीके से इसको बनाकर रेडी कर लिया है। अपने हाथों का स्वाद ही अलग होता है। तो यहाँ से देखिए मैंने ऊपर से भी थोड़ा सा तेल डाल दिया है। तो फ्रेंड, ये थी अचार की छोटी सी वीडियो। अगर आप लोगों को ज़रा सा भी हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को प्रेस कर देना। मैं आप लोगों के लिए ऐसी ही नई नई छोटी छोटी वीडियो लेकर आती रहूँगी। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। और वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.